आप देख रहे हैं news itki. News itki में आपका स्वागत है। देखिए एक रिपोर्ट। इटकी प्रखंड के झारखंड बालिका आवासीय विद्यालय में छात्राओं को 13 अक्टूबर को शिफ्ट किए जाने का विभागीय आदेश के बाद अभिभावकों ने बुधवार को विद्यालय में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था की मांग को लेकर बीडीओ गौतम प्रसाद साहू को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में चार दीवारी में तार से घेराबंदी, महिला सुरक्षाकर्मी, पुरुष रात्रि प्रहरी और सीसीटीवी से 24 घंटे निगरानी की व्यवस्था किए जाने की मांग की गई है। इस दौरान अभिभावकों ने avasiye vidhyalay में सुरक्षा व्यवस्था का पक्का इंतजाम करने के बाद ही छात्रों को शिफ्ट करने की मांग कर रहे थे। मालूम हो कि 277 छात्राओं का नामांकन avasiye vidhyalay में हो चुका है, जो वर्तमान में नामकुम स्थित रामपुर कस्तूरबा avasiye vidhyalay में पढ़ रही हैं, जिन्हें 13 अक्टूबर को इटकी में शिफ्ट किया जाना है। विभागीय सूत्रों के अनुसार avasiye vidhyalay में बिजली, पानी, शौचालय और रंग रोगन सहित अन्य जरूरी कार्य पूरी कर ली गई है। बहुत जल्द avasiye vidhyalay के चार दीवारी में कांटा लगाना, सुरक्षा प्रहरी कक्ष, साइकिल स्टैंड, स्ट्रीट लाइट और मैदान समतलीकरण सहित अन्य जरूरी कार्य कराए जाएंगे। ज्ञापन सौंपने में मुख्य रूप से जिप सदस्य रीना देवी, up pramukh परवेज आलम राजा, भाजपा मंडल अध्यक्ष राजकुमार तिर्की, मुखिया रीता देवी, लखन लकड़ा और राजकुमार महतो सहित दर्जनों अभिभावक मौजूद थे।
बाउंड्री वाल, गेट, ट्रैफिक, गार्ड दिन रात वहाँ हमेशा अच्छा से रहना चाहिए, गार्डिंग होना चाहिए।